कि इफ ए इज़ त्री क्रॉस त्री इनवर्टिबल मेट्रिक्स देन वाट विल बी दा वैल्यू ऑफ के इफ डिटर्मिनेंट ऑफ ए इनवर्स इसका इनवर्स एक्जिस्ट करेगा तो इसको अपन क्या लिख सकते हैं कि इफ लिख सकते हैं ईडेंट्री डिटर्मिनेंट ऑन बोथ साइड अगर बौथ साइड ले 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 तो यहां भी जया जगा डिटर्मिनेंट ऑफ एंटु एंट्व इंवर्स is equals to determinant of identity matrix 3 by 3 अब अब अपन जानते हैं कि determinant of identity matrix की value क्या होती है 1 किसी order का identity matrix अपन ले 1 order, 2 order, 3 order उसका जो determinant की value होती है वो होती है 1 ठीक है और यहाँ में एक property लिहूँगा determinant of matrix A into B इसको अपन क्या लिखते हैं इसको लिखते हैं determinant of A into determinant of B ठीक है determinant of product of matrix को अपन डारेक्ट आज़े लिख सकते हैं determinant of A into determinant of B तो इसकी value क्या आजगी यहाँ पे यहाँ जगा determinant of A into determinant of A inverse equals to यहाँ पे यह value क्या आगया 1 तो अपने को क्या निकालना था, A inverse के लिए A inverse का determinant निकालना था तो यह basically क्या होगा यह अब scalar value होगा, ठीक है determinant matrix का अगर अपन determinant लेले तो वो एक scalar value के तरह treat होता है यहाँ से अगर मैं A inverse का determinant लिखूँ तो इसको लिखूँगा 1 upon determinant of A ठीक है और 1 upon determinant of A को आपन क्या लिख सकते हैं 1 upon determinant of A को आपन क्या लिख सकते हैं हिसको लिख सकते हैं, determinant of A की power क्या लिख सकते हैं 1 और अगर अपनी ह Search compare करते इन्होंने determinant of A inverse को क्या लिखाए, determinant of A की Power के इसको लिखाए इन्होंने Question happiness जाए बने उसको लिखाए varna remained determinant of A की Power के यहाँ से क्ये की वैल्ली का आ था agar compare करते तो इक वैल्ली को मैनस 1 वन आओगा, ठीक है, किया की value का गया वन आओगा, मैनस 1